हरे कृष्णा। तो प्रश्न ऐसे है कि कृष्णा ही परम पुरुष भगवान है, तो फिर भगवान को भी क्यों तिलक लगाते हैं और श्रीमती राधारानी जो है, श्रीमती राधारानी का क्यों तिलक नहीं लगाते हैं? तो वैष्णव का तिलक जो है, संस्कृत का नाम है ऊर्ध्व पुंड्र तिलक। तो ऊर्ध्व पुंड्र तिलक क्योंकि ऊपर जाते ऊर्ध्व, तो इसका सिंबल क्या है? ये दो लाइंस जो है ये भगवान का चरण कमल है, का निशान है। तो हम देखें अलग अलग संप्रदाय को अलग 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 वैष्णव संप्रदाय को अलग अलग का तिलक का स्टाइल थोड़ा बहुत फ़र्क पड़ता है, आ, लेकिन सारे मेन चीज़ है कि भगवान का चरण कमल ही। गौड़ीय वैष्णव जो है भगवान का चरण कमल, और नीचे जो है जो हम नाक के ऊपर डालते हैं that is तुलसी। तो हम तुलसी भगवान का चरण कमल को अर्पण करते हैं। तो ये जो है तिलक यूज़ करने का, भक्त जो है वो शरीर में बारह जगह पे तिलक लगा के, क्योंकि बताने का चाहिए, बना, बताना चाहिए कि ये शरीर जो है भगवान का मंदिर जैसे हैं और हम भगवान का दास हैं। को खास करके हमारा मस्तक जो है, सर जो है, ये बस ये हमको अर्पण करना भगवान को, क्योंकि घमंड, अहंकार ये सब दिमाग से ही आते हैं ना, तो फिर उसको अर्पण करना। तो अगर ऐसे ही तो भगवान क्यों खुद तिलक लगाते हैं? तो इसमें हम देखेंगे कि भगवान श्री कृष्ण से श्रेष्ठ और कोई नहीं है, तो भगवान को भी खुद अपना तिलक लगाते हैं, क्योंकि भगवान से श्रेष्ठ कोई नहीं है। तो हमारा, हम जब भी तिलक लगाते हैं हम दिखाते हैं कि हमारा स्वामी जो है वो कृष्ण है। तो कृष्ण देखें अरे मेरे से और श्रेष्ठ नहीं है, तो मेरे खुद अपना चरण कमल को अपने सर पे लगाना ही पड़ेगा। तो इसमें भी कुछ उदाहरण हम देख सकते कि जैसे जब भी भगवान श्री कृष्ण द्वारका में, तो भगवान एक गृहस्थ जैसे रहते हैं, या यो सेटिंग एग्जाम्पल कैसे गृहस्थी का जीवन है। तो उसमें नारद मुनि ने साक्षात्कार किया, हर जगह हर महल में देखा था कि एक जगह पे भगवान अपने पत्नियों बच्चे लोग के साथ व्यवहार करते हैं, दूसरे जगह पे भगवान खाते हैं, दूसरी जगह पे भगवान नहाते हैं, दूसरे भगवान जगह भगवान कुछ मीटिंग ले रहे हैं, और एक जगह पे ऐसा भगवान ध्यान पे बैठते हैं। अरे भगवान को ध्यान में क्यों करने का, भगवान श्री कृष्ण क्यों प्रार्थना करना? तो उसमें वर्ण आता है कि भगवान ध्यान पे लगाते को किन के ऊपर? खुद के ऊपर, क्योंकि और कोई है ही नहीं, वही परम पुरुष श्रेष्ठ ना। तो अगर वो एक्टिंग करना भी कि कैसे व्यवहार करना, कैसे रहना एक गृहस्थी जीवन है, तो उसको भगवान भी खुद खुद के ऊपर चिंतन करते हैं। हम ऐसा देख सकते हैं। और ख़ास करके ये वट पट्रशाही, जब ये भगवान का बाल रूप में एक वट वृक्ष का लीफ या पान के ऊपर भगवान का घूमते हर जगह पे जब भी प्रलय हुए, तो उस टाइम में भगवान वटपट्रशाही, वट, उन्होंने क्या किया था, अपना खुद का पैर का अंगूठा जो है वो मुंह पे डाल दिया।
ये छोटे बच्चे ऐसे ना, खुद का पैर के अंगूठा टो जो है वो मुंह पे डाला। तो इसमें क्या रीज़न बताया कि भगवान टेस्ट करना चाहिए कि सभी मेरा भक्त लोग जो है मेरा चरण कमल को पूजा करते हैं, इस चरण कमल में क्या स्वीटनेस है, कुछ मिठाई रस है क्या? तो भगवान खुद को टेस्ट करना, खुद को आस्वादन करना। तो ऐसा देखें कि भगवान क्यों तिलक लगाते हैं, क्योंकि और कोई है ही नहीं स्वामी, वही श्रेष्ठ है, तो खुद का चापा भगवान लगाए। अभी दूसरा प्रश्न है कि राधारानी क्यों नहीं पहनते हैं? तो एक्चुअली आचार्य लोग एक्सप्लेन करते कि राधारानी का भी तिलक है, तो बिंदी हम देख सकते हैं लाल वाले, लेकिन तिलक जो है, क्योंकि तिलक जो हम गौड़ीय वैष्णव यूज़ करते हैं ये गोपी चंदन बोलते हैं, जो गोपी तालाब से आते हैं, एक प्रकार की मिट्टी है, तो वहाँ पे आ, हम लोग तिलक यूज़ करके हैं। लेकिन श्रीमती राधारानी का अंग जो है, कलर जो है शरीर का, वो तप्त कांचन, एक गोल्डन जैसे है कलर, और ये हम तिलक यूज़ करते हैं वो भी गोल्डनिश कलर है। तो एक्चुअली वास्तव में श्रीमती राधारानी के मस्तक पे भी तिलक है, लेकिन हम देख नहीं सकते, कलर मर्ज हो जाता है। सो एक्चुअली ज़्यादातर तिलक नहीं देखेगा। और ये राधारानी भी पसंद करते हैं, क्योंकि वृंदावन लीला में राधारानी जो है वो राधारानी और कृष्णा का रिलेशनशिप जो है गुप्त है, बराबर। राधारानी का खुद का हस्बैंड है, अभिमन्यु है। सो ऐसा अलग से अलग होने के कारण राधारानी का तिलक जो है देख नहीं सकते हैं। और कृष्णा क्यों तिलक लगाते हैं? क्योंकि वही स्वामी है। हरे कृष्णा।